दोस्तो सब्स्राइब कर लीजिए हमारे इस चैनल को और बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि लेटेस्ट वीडियो नोटिफिकेशन्स आपको मिलते रहे अरे यार क्या हुआ है रे क्यों इतना परेशान है तुँआ देखना है मैं अपना मोईल लग करना भूल गया और वैसे ही स्क्रीन अन रख Fan मैंने अपना mobile मेरी जेब में रख दिया बहुत सारी application on हो गई बहुत सारे message चले गई मेरी battery पूरी तरह low हो गई है देख न यार Harry इसका कुछ तो solution बता बस Carry इतनी सी बात तो दोस्तो आज मैं आपको और Carry तुझे भी हमारे phone में लगे हुए proximity sensors के कुछ secret के बारे में बताने वाला हूँ तो दोस्तो ये वीडियो आप पूरा देखिए end तक हमारे phone में लगे हुए proximity sensor में कौन से secret है जो शायद आपको नहीं पता होगा So friends, what are the secrets of proximity sensor? Let's find it out अच्छा Carry अभी सुन ले ये ध्यान से सुनना दोस्तो वैसे तो हमारे mobile में एक sensor लगा होता है जिसका नाम है proximity sensor हला कि दोस्तो proximity sensor जो है वो हम जब ही किसी को call करते है तो जब आप call receive करते हो और आप जैसे ही आपका phone आपके skin के तरफ आपकी body की तरफ ले जाते हो तभी उसकी screen off हो जाती है दोस्तो हाला कि ये तो काम में आता है सिर्फ call receive करने के time पे और किसी भी और application या कुछ भी आप on करेंगे तो proximity sensor काम नहीं करता और आपकी screen on ही रहती है और बहुत time ऐसा होता है जैसे carry के साथ हुआ कि वो अपना phone जेब में रख देते है और अपनी screen on छोड़ देते है ताकि उसकी वज़े से बहुत सारी application on हो जाती है बहुत किसी लोगों को message भी चले जाते है किसी को call भी लग जाते है तो इससे क्या होता है कि हमारी battery भी बहुत जादा use हो जाती है बहुत जादा battery drain हो जाती है जैसे carry के साथ हुआ वैसे आपके साथ भी हो सकता है तो दोस्तो आज मैं आपको बताऊंगा एक ऐसे secret के बारे में जिससे की आप proximity sensor को हर एक use में ले सकते हो तो carry तू भी ध्यान देना Google Play Store में से आपको डाउनलोड करनी होगी एक application जिसका नाम है proximity service दोस्तो proximity service बहुत ही छोटी application है around 700 KB के आसपास की application है और जिसे 4.4 rating दी गई है यानि कि ये application बहुत ही अच्छी मानी जाती है दोस्तो जैसे ही आप proximity service डाउनलोड कर लेंगे तो जैसे ही आप डाउनलोड करने के बाद उसके उपर open पे click करेंगे तो आपको नीचे एक message आएगा proximity service is activated तो दोस्तो जैसे ही आप activated करते हो तो आप जैसे ही आपके mobile के proximity sensor के वहाँ पे आप जैसे ही finger रखेंगे या आप कुछ भी आप कोई भी और चीज जैसे कागज का टुकड़ा या कोई भी चीज आप रखेंगे तो आप तुरन देखेंगे कि आपके mobile की जो screen है वो off हो जाएगी तो दोस्तो कही बार हम देखते है कि हम जल्दी जल्दी में अपना mobile जो है वो वैसे ही pocket kit में रख देते है या कही अपनी बैग में या कहीं पर रख देते है तो हमारी जो mobile की screen है वो on रह जाती है उससे बहुत सारी battery drain हो जाती है हमारा mobile data use हो जाता है हमारा mobile का balance है वो भी use हो सकता है तो दोस्तों ये proximity sensor अगर आप activate कर लेंगे जैसे ही आपके mobile के proximity sensor के वहाँ पर कोई भी चीज़ आएगी तो तुरंत ये आपके mobile की screen जो है वो off कर देगा इससे क्या होगा दोस्तों कि आप आपके mobile की बहुत सारी battery save कर सकते हो battery life increase कर सकते हो आपका mobile का data भी use नहीं होगा आपका जो mobile balance use होता है वो भी नहीं होगा तो दोस्तों carry भी download करेगा आप भी application डाउनलोड करें और मुझे बताए नीचे comment box में कि आपको ये application कैसी लगी ये application work करती है या नहीं करती है thank you so much friends hope आपको ये video पसंद आया होगा जैसे Harry ने बताया आप भी application डाउनलोड कीजिए और Harry को बताये कि ये application कैसी है और ये video आपको पसंद आया है तो आप अपने friends और family को भी share कर दीजिए और दोस्तों अभी दख आपने हमारी channel को subscribe नहीं किया है तो नीचे जो लाल वाला बटन है वो दबाईए और हमारी channel को तुरंच subscribe कर लीजिए तो दोस्तों मैं मिलूंगा आपको अगली बार एक नए topic के साथ एक नए video के साथ तिल देन friends बाई बाई टेक केर be happy, be healthy and thanks for watching this video thank you so much so thanks for watching this video friends thank you so much